गायत्री महमंत्र एक बार मेरे साथ दोराओ ओम भूर भूवाह स्वाह तश्यवी तुर्वारेणियम भर्गोते वस्यदी माही धियो योनाः प्रचोदयात बात दुबारे से पांचो तत्वों की दुबारे से बात चल रही है प्रमान, विपरिय, विकल्प, निद्रा और स्मर्ती इन्हीं पांच चीज पर चर्चा चल रही है व्यक्ती का स्वभाव है कि वो अपने आपको नहीं जान पाता मनुष्य का लगाव मनुष्य के साथ और ओरत का लगाव ओरत के साथ नहीं हो पाता सांसारिक लगाव के बात कह रहा हूँ ऐसे ही व्यक्ती अपने आपको नहीं पहचान पाता सचमुच अगर व्यक्ती अपने आपको पहचान जाए तो अपने आपको दो भाग में विभक्त कर ले एक सत्य और दूसरा असत्य जीवन जो मिला है वो असत्य से सत्य की तरफ जाने के लिए मिला हुआ है आत्मिक कमजोरिया कहिए चेतना आत्मक कमजोरिया ही व्यक्ती की कमजोरी है जो उस व्यक्ती को उस सत्य की तरफ नहीं बढ़ने देती इसलिए व्यक्ती को सत्य के पत पर बढ़ने के लिए अपनी चित की व्रतियों पर नियंत्रन करना पड़ता है मैसूस भी आप करते होंगे अगर चित्वरतियों से किसी भी तरह की गलती भूल चूक होती है तो जीव को पच्तावा होता है जब चित्वरतियों पर नियंत्रन होता है तो जीव अपने लक्ष की तरफ बढ़ता है इसे ही योग कहते है अब दुबार से फिर बोल रहा हूँ सरीर को स्वस्थ रखने के लिए भोजन के साथ साथ सात्तिक भोजन के साथ साथ मानसिक व्यायामों की भी आवशक्ता पड़ती है इसी के कारण साथनात्म करमकांडों का जनम होता है साथनात्म करमकांडों का उद्देश है अपनी चेतना में निखार लाना और अपने सरीर के द्वारा वो प्रमानिक करम करना जिनको अंतर आत्मा स्विकार कर ले पर तभी ये संबब है जब उसका उद्देश चिंतन के स्वरूप को उचा उठाने का हो उसी दिशा में आपका योग की जो क्रिया है वो उसी दिशा में आपके चिंतन को आपकी सोच को उसी दिशा में चलाना सुरू कर देती है योग का जो बहीरंग रूप है वो व्यायाम करमकांड के रूप में सामने आता है क्या इस पर किसी को आपत्ती है कि हम यग किंज करते है हम जब क्यों करते है हम पूजा प्राथना क्यों करते है क्या आप में से इसको इसको किसी को आपत्ती है क्या अगर नहीं तो उद्देश्य पूछ रहा हूँ उद्देश्य क्या है कुछ रटी हुई बात को रोज कह ले न नहीं अपने चिंतन को परिस्कृत करना मैंने कहा जैसे स्रम करने से सरीर का व्यायाम होता है ना के आज योग भी तो भ्रस्ट हो गया है जगे जगे योग के सेंटर खुले हुए है जो तरह तरह की मसीनरिया लगा करके एकसरसाइज कराते हैं और पैसे लेते हैं परन्तु इसको योग नहीं कहते किरिया के साथ में आपका स्वभाव जुड़ा हुआ होना चाहिए अगर आपके किसी काम को करते वक्त अगर आपका उस करम के प्रती लक्ष ये है कि मुझे किसी का भला करना है तो वो काम भलाई का होगा अगर आपका उद्देश भलाई करना है अर्थात करम को मानसिक चिंतन करम को मानसिक सोच और मानसिक सोच के साथ आपका चिंतन जुड़ा हुआ है दोनों के जुड़े हुए रहने के कारण सरीर से हम स्रम करते है मन से अच्छा विचार लगाते है और चिंतन में अच्छा भाव लाते है योग कलेवर का यही सच्चा स्वरूप है उपनिसद में इसका प्रतिपादन अध्यात्म दर्शन जो उत्करष्ट चिंतन और आदर्स कर्थव्य की प्रेरणा देता है जिसे प्राचीन काल में ब्रह्म विद्ध्या भी कहा जाता था चिंतनिस्तर की उमंगे अंतरंग के अंदर अंतरंग में चिंतनिस्तर की उमंगे पैदा हो और वो कर्म पर चाई रहे उससे दिशा निर्धारन और परिस्तियों का निर्मान होता है और याद रखना परिस्तियों से ही घटनाओं का निर्मान होता है भावना का मर्मिस्थल परिस्कृत संतुलित बने इसी को योग कहते हैं और आध्यात्मिक सिक्षा भी यही है आपको कहा गया था हर चीज का प्रमान आप है हर चीज का प्रमान आप है आप से ही वो चीज प्रमानित है इश्वर ने सब को जीवन दिया है भाग से व्यक्ति को संपदा मिली है भटकाव यही है कि व्यक्ति जीवन को महतो ना दे करके संपदा और सुक को महतो देता है मनुष्य के लिए इश्वर ने सादा जीवन और उच्विचार का लक्ष रखा है अगर भगवान ने किसी को जादे दिया है तो खाने के लिए नहीं दिया है सुक के लिए नहीं दिया है वो इसलिए दिया है कि आपको जादे जरुरत है तो आपको जादे मेहनत करनी होगी जादे समाज का चुकाना होगा तो इसलिए आपको जादे दिया है परंतु व्यक्ति उसको जादे पा करके अपनी उपलब्दी समझ लेता है और उसका प्रियोग अपने सुखों में कर लेता है मैंने भी देखा है और आपने भी देखा होगा पहले जिनके गुजारे नहीं होते थे बाद में उनकी संतती ने बहुत मेहनते की और उस मेहनत के आधार पर उनके दिन बदले परन्तु दिन बदलने के बाद वो अपने पुराने दिनों को भूल गए वर्तमान के सुख में इतने आकर के खो गए के अपने अतीत को ही भूल गए जहां उसकी सोच अपनी धन की गरीबी को मिटाने के लिए थी माँ पर अथक अडिग प्रियास उन्होंने किया और ये इस बात का प्रमान है कि उनकी मेहनत रंग लाई आस्था को तिलांजली दे करके धोंगी और निक्रस्थ विचारों को धारन करके जो अपने आपको आदर्सवादी बनाता है उस आदर्सवाद से वो क्या पाता है दूसरों की नजरों में वो उँचा उठ सकता है परन्तु अपनी अंतर आत्मा की नजर में उँचा नहीं उठ सकता आपकी अंतर आत्मा ही हर चीज का प्रमान है याद रखना जो अंतर आत्मा की द्रस्ती में उँचा उठ गया उसको सब जगे सम्मान मिलेगा चाहे वो कितना ही गरीब क्यों न हो उसको हर जगे सम्मान मिलेगा उंचा पद मिलेगा मैंने ये देखा 108 कुंडी ये यग्यका मुझको प्रभारी बनाया गया जुम्मेदारी तो करम की दी गई सारा आयोजन आपकी जुम्मेदारी होगी आयोजन किसका था परंपुच गुर्देव का आयोजन किसका था परंपुच गुर्देव का प्रकर्ती का स्रस्टा का जुम्मेदारी निवहाई गई उस जिम्मेदारी के कारण जो जिम्मेदारी को लेता है उसके कारण उसको पूछा जाता है क्योंकि अच्छाई बुराई सब का जिम्मेदार वो होता है आप सुनने वालों में सरकार में किसी भी पद पर आप रही होंगे चाहे आप किसी भी विवाग में क्यों ना हों परंतु आप सरकार के अंग थे चाहे आपका करम चपडासी स्तरका था परंतु वो ही आपकी सरकार में जुम्मेदारी थी उस पद के कारण आपको सब पूछते थे पद छूट जाए, रिटायर हो जाए फिर उसी आदमी को कोई नहीं पूछता सब कुछ खो देता है आज का व्यक्ति भी अपने सुखों के लिए सब कुछ खोता हुआ चला जा रहा है देख लीजिए चाहे आप कितने ही धन्वान और चाहे आप कितने ही गरीब क्यों ना हो गरीब के घर में धर्म धोरा हो सकता है हाँ बेटा ये नहीं जैसा भी काम करेंगे करम के बाद जो फल आएगा वो प्रमान है इस चीज़ का जो करम आप करेंगे वो करम का जो फल होगा वो ही इस चीज़ का प्रमान है ठीक कह रही है बेटा फिर आपको परिणाम से ये नजर आएगा कि मुझे और जादा सफलता पानी थी मैं फिर से कहता हूं बेटा ध्यान देना जरा आज कल बच्चों के पेपर चल रहे है पेपर में पेपर करने के बाद जब बच्चा घर आता है तो अपने पेपर को एक बार फिर ले करके बैठता है और ले करके बैठता तो फिर तोलता है तोलता है इतने नमबर का ये सवाल इतने नमबर का ये सवाल इतने नमबर का ये सवाल करके आया हूं और सारे सवालों के नंबर जोड करके कहता मेरे इतने नंबर आएंगे परन्तु तोलने वाला वो खुद भी है अपने करम को बेटा अपने करम को जो वो करके आया है वो खुद भी है अब मैं ये कह रहा हूँ अगर एक बच्चा सो नंबर का पेपर करके आया है और उसको पचास मिले है उसकी परमानिकता ये है कि सो में से आपने पचास नंबर लिये तो आपका इस्तर पचास का है परंतु क्या वो अपने स्तर को बढ़ा नहीं सकता स्तर को बढ़ाने का प्रियास ही वो है जो अग्यानता अग्यानता को दूर करना जितनी अग्यानता को दूर करेगा उतना इस्तर बढ़ता चला जाएगा विपरिया इसी को ही कहते है आदमी करम तो करता है परन्तु मन में देखिए दिखावे के लिए करता है वावाई के लिए करता है स्रे के लिए करता है अग्यानता हटेगी तो करम करम की भावना से होगा अज्ञानता यानि के विपरिये हटेगा तो करम का परिणाम और अच्छा होगा विकल्प कोई नहीं है आपका प्रमान ही आपका विकल्प है और कोई विकल्प नहीं है आपको करम को करम की भावना से ही करना होगा करम योगी इन सब तथ्थ्यों को समझता है इसलिए हानी और लाब दोनों को उलट पुलट करके विचलित नहीं होता करम करने वाला जब करम को करम की भावना से करता है तो वो अपने आपको करम के प्रती जुम्मेदार समझता है वहाँ पर करम के साथ मैं वो लाब हानी को नहीं देखता वहाँ अपने जीवन को व्यापार नहीं बनाता मैं क्यों करूं मुझे क्या लाब है जो इस बात को सोचता है वो करम को करम की भावना से नहीं करता परन्तु जो सोच करके करम को तब करता है के मेरी भी कोई जुम्मेदारी है मुझे अपनी जुम्मेदारी को पूर्ण करना है ये करम की भावना है दोनों की परवाह वो लाब हानी की नहीं करता परवाह करने योग बात उसे प्रतीत होती है और वो ये होती है अपना करतव्य ही करम है अर्थात आपकी चेतना के साथ जुड़ा हुआ है करम अरे आपने अगर किसी का ले रखा है तो दोगे नहीं क्या और आप कहरें मैं तो लुट गया मैं तो अच्छा फसा बिल्कुल ठीक बात है गुपता जी परमान और प्रणाम दोनों ही भिन्य है निश्चित रूप से परंतु हमें भिन्यता को नहीं देखना है माबाप अपने बच्चे को जनम देते हैं फाइदे का काम नहीं है गाटे का ही काम है सारी संपत्ती का मालिक हो जाता है उनकी का और दुख देता है करतवे भावना ये है कि माबच्चे को जनम दे करके पिता बच्चे को जनम दे करके उनी को अपनी संपत्ती मानता है और सारे दुख उसके उठाता है अगर आप करम को इस भावना से कर रहे हैं तो आपका इस्तर इश्वर के छेत्र में आत्मा के छेत्र में बढ़ता चला जाएगा मैं पूछ रहा हूँ पद का सम्मान होता है और नहीं होता है गिरे से गिरा व्यक्ति भी जब किसी मंत्री को सम्मान पाते हुए देखता है तो उसका मल भी बचलता है कि मुझे भी मंत्री बनना चाहिए एक सिपाई दरोगा बनना चाहता है ना बना तो कहलवाना चाहता है मैं हूँ तो सिपाई परन्तु सब मुझे दरोगा जी कहें और दरोगा जी बन गया तो उससे उपर चाहता है मैं स्टेशन का प्रभारी बन जाओं स्टेशन का प्रभारी थाने का प्रभारी बन गए आप तो आप ये चाहते हैं कि मैं जो कप्तान है वो बन जाओं यानि कि कप्तान भी बन गए तो आप कप्तान से सुखी नहीं है ये तो मैं हूँ अब मुझे इस से आगे जाना है कर्तव्य की भावना जब आपके अंदर पैदा हो जाएगी देखो करम तो सब करते है पेट भढ़ने का भी करम है पेट के साथ इंद्रियों की त्रप्ती करना भी करम है निक्रस्ट भी करम है उर्तकरस्ट भी करम है अपनी जूटी थीक तरह अदा करता हूँ ये बात मेरे लिए संतोस जनक है अगर मैं अपनी जूटी को ठीक से निरवाहा करता हूँ तो ये ही मेरे लिए संतोस जनक परिस्थिती है अपने आनंद को दूसरे को नहीं बेचिये अपना जो आनंद है उसे दूसरे को मत पेचिये ये करेगा तो मैं सुखी रहूँगा ये करेगा तो मैं सुखी रहूँगा ये करेगा पर अप ऐसा अगर आप सोचते हैं मैं तो कह रहा हूँ मेरा बच्चा मेरी करेगा क्यों करेगा ना ये भी सोचना बंद कर दीजिए मुझे अपने लिए सब चीज खुद पैदा करनी है अपने आपको अपनी मुठी में रखना अपने सुक को अपने आनंद को अपने भगवान को अपनी मुठी में रखना अगर आप ऐसा नहीं कर सके तो आप दूसरे की मुठी में चले जाएंगे आप दूसरे की मुठी में चले जाएंगे और सता सता करके पिने चुबा चुबा करके दुख दे दे करके अपने बदले चुकाएंगे अमुक फन मिलना हाथ की बात नहीं है पर अमुक कर्म करना अपने हाथ की बात है ऐसा अधार ही क्यों पकड़ा जाए जो दूसरे की किर्पा का पात्रह में बनाई हमें तब सुख मिलेगा जब वो हमको सुख देगा एक बिटी आभी लाइन पर है वो कह रही थी मेरी जिठानी मुझे ऐसा बोलती है ये करती है ये ये करती है मैं उससे कह रहा थो क्या हो गया मैं उससे कह रहा था तो क्या हो गया अपनी प्रवर्ती के अनुसार वो अपने करम को कर रही है आप उसके करम में सामिली मत हुई है मैंने उससे पूछा तुझको भोजन की आवशकता है तुझको सांस की आवशकता है तुझको देखने की आवशकता है तुझे सुनने की आवशकता है ये इश्वर प्रदत हैक नहीं है कोई तेरा सांस छील लेगा कोई तेरी रोटी छील लेगा कोई तेरे सम्मान को छील लेगा अगर उसकी बातों में आप आ गई तो फस गई उसने मुझे ये कहा उसने मुझे ये कहा उसने मुझे ये कहा उसने मुझे ये दुख दिया उसने मुझे ये दुख दिया तो फिर तो आप वो ही करोगे जो उसने किया वो ही तुम करोगे तो अपने जीवन को नर्क बनाओगे क्या दूसरे ने आपको प्रेरित किया और प्रेरित करके आपको अपने नुसार चला लिया वो तो नर्क में गया ही गया तुम भी उसके साथ नर्क में गिरोगे कहां की समझदारी है सुक की सांस आती है कोई पीड़ा नहीं होती कोई दिक्कत कहीं नहीं है सिस्टम में ठीक से जा रही है और अपना काम कर रही है हम सुक ही है परन्तो हम दूसरे को देख रहे है हमें अपने आपको देखना है यही अमारा प्रमान है जो कर्म हम को सुक दे सम्मान दे वो ही प्रमान है जब दूसरा पक्ष चुप हो विप्रीत उत्तर दे हम दुख में बिल्खे ये तो पराधिनता है पराधिनता मैंने उस बिटिया को ये ही समझाया है के तू उसकी गुलाम हो गई तुझे स्वतंत्र रहने का कोई अधिकार नहीं है तू अपने घर को बसाएगी नहीं उजाड़ देगी क्योंकि तू अपने पैरो पर नहीं खड़ी मैंने उसको समझाया अंदर से अपनी संकल्प शक्ती को जगा मुझे अपने घर को बसाणा है स्वार्थ का समय है तलियुक का समय है इस समय पर आदमे केवल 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 अपने बारे में सोच रहा है बेटी यही निद्रा है जो हम सुक की नींद में सोए हुए है वो निद्रा नहीं है जिसको आप रात को सोते हैं ना वो निद्रा नहीं है दूसरे ने हमको सताया और हमको पीड़ा होने लगी पिन चुबने लगी अंदर से नींद भी उड़ जाएगी आपकी समझ भी उड़ जाएगी आपकी हमारी चेतना पर निरंतर ज्यान आत्म प्रकास के रूप में काम करता रहे तो फिर आलश्य परमाद निद्रा नाम की चीज कैसी हुई आप उनसे बहुत दूर चले जाएंगे आत्मिक ज्यान निकलेगा तो इस्मृती बढ़ेगी सारे बंदन कटते चले जाएंगे सूरेज निकलता है सारे भै मिठ जाते हैं क्योंकि सारे बंदन कट जाते हैं परमपुझ गुर्देव ने उसी के लिए हमें गाहित्री महमंत्र दिया तस्यवितुर्वरेनियम भर्गो देवस्चेदी मही धियो योने प्रचोदयात उसी के लिए दिया प्राधिंता का बंदन भाग के प्रारब्द इश्वर के धन के समर्थ के किसी के उपर भी आपको आश्रित नहीं रहना है आपकी चेतना ही आपका सहरा है अच्छा ये है के आप स्वाधीन बने अपने स्वतंत्रता को किसी के हाथ बेचे ना चाहे कोई आपका कितना ही विश्वास पात्रों नजदी की क्यों ना हो अपनी स्वतनता किसी के हाथ नहीं देनी फलना सही करम करना तो अपने हाथ में है करम से ही संतुष्ठ हुई सही करम करना तो अपने हाथ में है उसी में आनंद को ढूंडिए फल की प्रतिक्षा में मुद्दतों तक बैठना पड़ता है परंतु कर्म को कभी कर लीजिए कर्म को कभी भी कर लीजिए तुरंत हो जाएगा और मैं तो कहूं अभी आप क्या कर्म नहीं कर रहे कर्म तो आप अभी भी कर रहे है इसलिए जीवन के उस सही स्वरूप को समझे जीवन के उस सही स्वरूप को समझे सब कुछ आप है आपका होना ही हर चीज का प्रमान है आप ही सब कुछ है सरवेश्वर सब कुछ आप है अगर आपको अपना आपा समझा गया तो पूरी दुनिया आपको समझा जाएगी पूरे जिस्ते आपको समझा जाएंगे भगवान आपको समझा जाएगा ग्यान की स्मृति की ग्यान की बात आपसे कर रहा हूं क्या बात कर रहा हूं सबसे बड़ा लाब अपनी अंतह चेतना को सांसारिक विशों से हटाना है अगर ये आपने हटा लिया तो बंदन कट जाएंगे भलकी आशा का महो होता है आकरशन होता है इसलिए बड़े काल तक उसका ध्यान भी बना रहता है और उत्सुकता भी बनी रहती है उत्सुकता एक परकार के गहरे संसकार के रूप में हमारे उपर जाकर के जम जाती है चेतना पर जाकर के चित पर जाकर के जम जाती है और वो जीव को अपनी तरफ खेंशती है जीव को मृत्यू के उपरां फिर भी अपनी और खीच करके ले आती है उत्सुकता करम के प्रती उत्सुकता मरने पर भी जीव यही चाहता मुझे वो ही सुख मिलता रहे और उसी सुख की काम ना करता है आप सोचिए अगर हम यही कर रहे हैं तो हमारे करम का वो महत तो कहां रहे गया हम तो फल की आशा में खोई हुए हैं इसलिए प्रधान्ता करम को देनी है चित के संसकार ही मनुष्य के व्यक्तित्व का निर्मान करते हैं लाडली बेटी बिलकुल ठीक लिख रही है ललिता आपका द्रड निष्चे ही सब कुछ है जितना आपका वो निष्चे द्रड हो जाएगा करम की भावना पर अपनी चेतना पर आपकी पकड हो जाएगी अभी उसने हमारी इंद्रियों को पकड करके रखा हुआ है और अपने बस में हमको करके रखा हुआ है हम भाग का रोना रो रहे हैं भाग के भरोसे अपने आपको छोड़ करके रह रहे हैं आप खुद स्वयम विधाता हैं जो अपना निर्मान स्वयम करता है विधाता का मतलब है जो अपना निर्मान स्वयम करता है कुच्चित संस्कार छूटेंगे योगा ब्यास द्वारा मानव मन ससक्त और सेक्षम बनेगा ललीता ध्यान देना बेटा मानव का मन ससक्त बनेगा मन का परिसकार ही चित का परिसकार होगा चित का परिसकार होते समय बुरे कुच्सित विचार निस्कासित होने लग जाएंगे बेटा वो निस्कासित होने लग जाएंगे बिटा जब इस अवस्था को देखोगे तो इस अवस्था पर बहुत पच्चताओगे और फिर कहोगे कि ये ज्ञान हमें पहले क्यों नहीं हो गया था सादक आरंबिक अवस्था में घबरा उठते हैं जबकि ऐसा कोई भै उत्पादक कारण नहीं है ये स्वाभाविक है ऐसुद्धिया निस्कासित होती है दुरगंद आती ही आती है नाली में डंडा मारोगे तो गंदगी दबी पड़ी रहती है और गंदगी को बाहर रिकालोगे तो बद्बू फैलाईगी वो ही नाली है रोज घर में रहती है पर जिस दिन डंडा मार दिया सारे घर को बद्बू सबर देगी देख लीजिए दुरगंद के कारण चित चित की शुद्धी होती है तो पाप निकलते हैं बुरे विचार अबहाव बहार निकलते हैं गंदगी विचारों के रूप में निकलती चली जाती है जिसमें अने को दबी हुई छुपी हुई इच्छाएं वासनाएं समलित होती है निकालो इनको निकालो इनको उसी से हमारा परिस्कार होगा अब यग्य की तरफ चलेंगे क्योंकि समय काफी हो चुका है और मैं एक बार पुने पूछना चाहूंगा अगर आपको मेरी बात समझाई हो तो आगे चला जाए देख ले बेटा अब तुम्हें लिख रही हो अरे अध्यात मिसलिये तो बेटी नुश्किल है के उसमें अपने आप से लड़ना पड़ता है और हमें दूसरों के आधिन रहना पड़ता है अच्छा सच बताओ अगर जोड़ी किसी के साथ बन गई किसी के भी साथ में ललीता भी है रीता भी है अगर दोनों ने अपनी जोड़ी बना ली जैसे दो बैल गाड़ी में जोड़ते हैं जोड़ी बना लेते हैं तो मस्ती के साथ चलते हैं और नहीं चलते हैं बेटा तब तक मुझे मत छोड़ना जब तक यह उतर ना जाए अच्छा लगेगा मेरे साथ जोड़ी बना लो तो बेटी बताओ अगर मेरी तुमारी जोड़ी बोलो बेटा अगर मेरी तुमारी जोड़ी बन जाए तो कैसा लगेगा लिखो जल्दी से अच्छा के साथ जोड़ी बनती है और बुरे के साथ भी जोड़ी बनती है परसो एक बिटिया है कोनिया छेत्र से नाम है नीलम नरोधन गाम है उसका नरोधन ऐसी तडप तडप करके बोल रही थी के सुनने वाले की आत्मा जग जाए सुनने वाले की आत्मा जग जाए उसकी आवाज में इतनी करुणा थी कह रही है आप तो पकड़ लिया आप नहीं छोड़ूंगी आप नहीं छोड़ूंगी जोड़ी तभी ही बनती है जब दोनों बैल की जोड़ी की तरह से अपना साथ निभाएं एक दूसरे का सहरा बने वो अगर हो सकता है तो केवल एक इस्तर पर हो सकता है वो भावना का इस्तर है बेटा सब को लाड़ करके कह रहा हूँ कुछ करो कुछ करो कुछ करो करम की भावना को जगा लो बहुत बड़ा बंब बनेगा युग निर्मान का तुम देवता की तरह कल पूजे जाओगे हाँ बेटी ये तो जीव का साथ ही है गुरू ही पार लगाता है बगेर माबाप के किसी का जनम नहीं होता संसार में अगर अपने बच्चे को कोई कुछ बनाता है तो माबाप ही बनाते हैं बोलो बेटा क्या हमें एक दूसरे को खाने के लिए पैदा हुए हैं क्या हमें ये सोचना कि कोण हमें क्या दे रहा है विकारी हो क्या आप भिकारी मत बनना हक जमाना हक जमाना ऐसी स्थिति पैदा हो जाए जैसा आप मेरे पर हक जमाते हैं हम सब एक दूसरे पर हक जमाएं और सब एक हो जाएं सब एक हो जाएं आवशकता इस बात की है विखरने से कोई फाइदा नहीं होगा अपनी अपनी चलाने से कोई फाइदा नहीं होगा आत्मा की चलाओ अपनी अंतर आत्मा की बात को मानिये अंतर आत्मा की चलाओ लाभानी को मत देखना अपने पराई को मत देखना फिर देखना जिन्दगी कैसी होगी सोचो फिर देखना जिन्दगी कैसी होगी निवेधन करूँगा अपना आपा ही हर चीज का प्रमान है अपना आपा ही हर चीज का प्रमान है अरे पहले अपने आपको तो प्रमानित करिये मुझे द्यान है गंगा वियार में गुरुपूर्णी मा का प्रोग्राम रखा गया था प्रवचन सुरू कर्णते के साथ ही मैंने एक बात कही थी बताओ हमारा गुरू समर्थ है या नहीं है सबने कहा मैं आप सबसे भी पूछ रहा हूँ बताओ हमारा गुरू समर्थ है या नहीं है परन्तो आपके समर्थन के बगएर क्या कर लेगा गुरू तो समर्थ है अगर आपका समर्थन गुरू को नहीं मिला तो वो बेकार है फिर तो बेटा आपके समर्थन के बगएर कैसे किया जा सकता है आपके समर्थन के बगेर कैसे किया जा सकता है हाँ बेटा अपनी चेतना का विस्तार यही है कि आपको कितनी चेतनाएं आपका समर्थन करती है बेटा पैसे से पैसा बढ़ता है पानी से पानी बनता है बूद बूद करके सागर बनता है परन्तु चेतना से चेतना मिलती है तो चेतना का विस्तार होता है अपना विस्तार करना है और अपना विस्तार ही है अपने को गुरु में खपा दो अपने को गुरु में मिला दो जितना एकी कार होता जाएगा चिंगारी मिलकर के भट्ती बन जाएगी जिसमें पाप जलेगा पाप जब तक नहीं जलेगा चिंगारी नहीं बनेगी हम गुर्देव की जोती है हम गुर्देव की जोती है हमको ज्वाला बनना है हमको ज्वाला बनना है तो तैयार हो आप जलती हुई दो मुम्बतियों को पासलाओ दोनों चेतन ये हैं इसलिए दोनों के बीच में लगाव है गुरू का समर्थन आपको है बेटा गुरू का समर्थन हम गुरू के बच्चे हैं उनका समर्थन है उन्होंने हमें अपने कलेजे से लगा रखा है तो क्या उनकी चेतना को पाकर के आप आगे नहीं बढ़ेंगे हाँ बेटी गुरू की इच्छा ही हमारी इच्छा होनी चाहिए मैं फिर दुबारे से कहता हूँ मैं कौन सा काम करूं के गुरू प्रसन्न हो जाए और गुरू भी किये चाहता है कि मैं अपने बच्चे को क्या दे दूँ कि मेरा बच्चा माहन हो जाए जब ये हमारे बीच में रिस्ता जुड़ेगा मैं क्या कर दूँ हम एक दूसरे का क्या कर दे तब हमारा भला होगा इसलिए उस इस्तर तक चलना है उस इस्तर से चलना है समय बहुत ही जादा हो चुका है मेरा मन है जब तक फूट करके आपके अंदर से हूख ना निकल जाए तब तक ना छोड़ा जाए हाँ गुपता जी भासा से नहीं समझा जा सकता इसको पक्की बात है पत्थर में से फोड़ करके पानी निकालना असान है परन्तु इसमें से चेतना को जागरत करना इतना असान नहीं है जब लगाव जगेगा तब पता लगता है लगाव की बात बता रहा हूं चार बजे आ रहा हूं गंगा विहार पता लग जाएगा किसको कितना लगाव है अपने गुरु से चार बजे का समय दिया है वही पता लगेगा ना प्रक्टिकल हम क्या है कितना त्याक करते हैं गांकी जिनकी जूटी लगाई है अभी प्रोग्राम संपन करने के बाद नो सवा नो बजे तक मैं उनके पास पहुँच जाऊंगा प्रवचन के एक साथ हटते के साथ ही चल लूँगा अपनी अपनी जूटी को सब निभाओ गुरु का काम चलेगा फिर देखे कैसा चलेगा चलिए अब यग कर लेते हैं नहीं तो बहुत ही जादा में लेट हो जाऊंगा एक बच्चे का आज जनम दिन भी है सुदेश का बेटा है नहरू विहार में बड़ा ललाई था हुल्लसित था मासे भी प्रार्थना करा रहा था कि आज हम वहां पहुँचें बेटा प्रोग्राम जरूर रखना है अगले रविवार को मैं आ रहा हूँ नहरू विहार वाले सुन रहे होंगे सुदेश की इच्छा थी उसके बेटे की इच्छा थी जनम दिन आज मनाएंगे परन्तु प्रोग्राम के लिए मैं अगले संडे आऊंगा सुदेश के यहां प्रोग्राम रख लीजिए उस बच्चे का और ज़्यादव उत्साह बढ़ाएंगे यही तो है कि छलांग लगाने की स्थिती को पैदा कर दिया जाए खूब समय आठ दिन का समय आपको मिल रहा है खूब अच्छे से तैयारी करो पैसे खर्च करने को नहीं कह रहा हूँ तैयारी का मतलब यह है आप शान सोकत मत दिखाना साधा जीवन उच्छ विचार बिटा मैं तो उस तरह का आदवी हूँ जंगल में भी पेड़ के नीचे बैड़ जाओ प्रोग्राम हो जाएगा कुछ नहीं चाहिए आप चाहिए केवल इसलिए तैयारी कर लीजिए पवित्री करणम अभियक जल्दी जल्दी कराऊंगा कर लीजिए बाय हात पर जल सीधे हात से ढख लेंगे पवित्रता का भाव पैदा करेंगे मंत्र अभिवंत्रित जल को अपने उपर छिड केंगे गुरू की कर्पा बरस रही अंदर भार से जीवन पवित्र हो रहा है ऐसा करें बाई हाथ पर जल ले करके सारी किरियां एक बार कर लेंगे तीन बार सीधी पांच उंगलिया डुबा करके तीन बार मुख में छीटा देंगे इस तरह से ओम अम्रतो प्रस्तनमसी स्वाह ओम अम्रता पिधानमसी स्वाह ओम सत्यम यसे सिरिर्मै स्री स्रियताम स्वाह सिखा वंदनम् ओम चिद्धरूपणी महमाई दिवतेजय समन्विते तिस्देवी सिखा मद्धे तेजो व्रद्धिम कुरुष्यमेव न्यास करिये ओम वांग में आसई अस्तु मुक को ओम नशोर में प्राणो अस्तु नाशिका के दोनो चिद्रों को ओम अक्षनोर में चक्चुर अस्तु दोनो नेत्रों को आम कर्णेयोर में स्रोत्रमस्तु दोनों कानों को, आम बाहोर में बलमस्तु दोनों भुजाओं को, आम उर्वोर में ओजवस्तु दोनों जंगाओं को, आम अरिस्तानी मेंगानी तनुस्तनवा में सह संतू, धर्ति माता पर एक आच्मनी जल जड़ा करके उसका चरण स्पर् ओम प्रत्वित्वया धर्ता लोका देवी त्वम विश्वनुना धर्ता तुम चधारियमाम देवी पवित्रम कुरुचा स्मनम एक दूसरे कुत्तिलक लगाए ओम चंदनश्य महत्य पूर्णम पवित्रम पापनासनम आप्ताम हर्ते नित्यम लक्षमी तिश्टती सर्वदाम कलावा नहीं बांध रखा हो तो बांध लें वर्ना मुठ्थी बांध करके पकड़ करके संकल्प लें ओम ब्रतेन दिक्षा मापनोती दिक्षा यापनोती दक्षणाम दक्षणाम स्रद्धय मापनोती स्रद्धय सत्य माप्यते गुपताजी से प्रार्थना कर रहा हूँ विने मिस्रा लाइन पर है उनके बेटे की आत के अंदर एक व्रण है आप अपनी अनभव से या सोच समझ से उसके लिए जो भी आप अपनी सल्हा दें कोन या छेत्र में है ये उस पर लिख करके डाल दें मैंने भी किताबे टटोली उसमें उससे स्थर का मुझे कुछ मिला नहीं मुझे समय भी कम मिला और मिला भी नहीं और मैंने उसे वायदा किया ठाक मैं बताऊंगा तो आप इसमें उनकी साहता कर दें, कोन या छेत्र पर लिख दें वो अपना देख लेंगे उसको अब दिपक का पूजन करेंगे अब कलस को तिलक करेंगे अम तत्वायामि ब्रह्माना वंदमानस्त दासास्ते यजमानो हविर्भी अहेडमानो वरुनेह बोध्यर्शह गवंग्षमाने आयुहु प्रमोसीही अम मनोर्जूतिर जुस्तामा जश्य ब्रिहस्पतिर यग्यमिमं तनोत्वरिस्टम यज्यग्वंग्षमिमंदधातु विश्वे देवास इहमादियन्ताम आम प्रतिस्टे है आम वरुनाई नमे आवाहियामि स्थाप्यामि ध्याईयामि ततु नमस्कारम करोमी मिस्राजी आप गुप्ताजी का नंबर आपको आजाएगा आप इनसे बात कर लेना अब गुर्देव माताजी को तिलक करो गुरुद्बं महा गुरुर विश्णू गुर्रेवो महिस्वरे गुर्रेव शाक्षाथ प्रभम तस्माई स्री गुर्वे नम अखंड मंडला कारम व्याप्तम येन चराचरम तत्पदम दर्सितम येन तस्माई स्री गुर्वे नम ओम स्री गुर्वे नमा आवा हेयामे स्था प्यामे ध्यायामे ततो नमस्कारम करो में ये सीमा भी लिख रही है बिटा गुपता जी के लिए तो हम सोच रहे हैं उनके लिए भी दवाई एकाद ओर भी है हमारे ऐसे परिजन जो डाइलेसिस पर जाते हैं किटनियों की जिनको प्रोब्लम आ गई हैं उसके बारे में भी अभी हम सोच रहे हैं दरसल मैं मुझे गोखरू कहीं मिला नहीं है अभी गोखरू मिल जाए तो हम दवाई बनाएंगे मा गायत्री को तिलग करेंगे आयातु वर्दे देवी त्र्यक्षरे ब्रह्मवादने गायत्री चंदसाम माताह ब्रह्मयोने नमस्तुते ओम स्री गायत्रे इनमें आवाहियामिस्था प्यामे ध्यायामित्तु नमस्कारं करोमें पूजन करेंगे एक पुष्ट लेंगे समर्पित समर्पन का भाव समर्पित करेंगे बूंद बूंद करके चार बूंद जल चड़ाएंगे साहिक परिजन कलावे के दो छोटे-छोटे टुकडे तोड़ लेंगे पाद्यम समर्पियामी अर्गम समर्पियामी आच्मनम समर्पियामी सनानम समर्पियामी वस्त्रम समर्पियामी यग्यो पवीतम समर्पियामी तिलक करिए गंधम विलेपियामी चावल अक्ष्तानी समर्पयामी, पुष्पानी समर्पयामी, धूपम मागरयापियामी, दीपम दर्सयामी, नवेद्यम निवेद्यामी, फूल पक्ती, तामबूल पुंगी फलानी समर्पयामी, दक्षना, दक्षनाम समर्पयामी, सर्वा भावे अक्ष्तानी समर्पयामी, ततव नमस्कारन करो नहीं। बेटा दक्षणा की आजकल बहुत जरूरत है। पर जो समझा है जा रहा है वो दक्षणा है। बहुत जरूरत है। इसके बगेर काम नहीं चलेगा। हाद जोड़कर प्रणाम। अपनी देवशक्तियों को, पित्रों को, देवताओं को सब को करिए। ओम पूर्वे रक्षतु वारा है, आगने आम गड़ुद्धजय, दक्षणे पदबना भमस्तु, नेरेत्रियाम मदुसूदन है, पस्ची में चैव गोविंदो, वायव्याम। अप्रामन्तु जनार्दन है, उत्तरे स्रीपती रक्षिद, इशान्यम ही महिस्वर है, उर्धम रक्षतु दातावो, अयोदो, अननतस्य रक्षतु, अनुक्तम अपियत स्थानम रक्षत, विसो ममार देक अपसर्वन्तु, ये भूताई, भूताई, भूमे सनिस्तताई, , भूता विक्म करतार्सितिग, अच्छंतु सिवाग गया, अप्रामन्तु भूतानी, पिसाचा, सर्वतो देसं, सर्वे साम्विरोदेन, यग्यकर्म समार्वे, पहले अग्नी स्थापना कर लें, फिर तुरंत रिशियों को बुला लेंगे क्योंकि अगनी तब तक परजलित हो जाएंगे अगनी स्थापना करिए अब हाथ पर पुष्ट चावल ले लिजिये देव रिशियों का अवाहन सबसे पहले गोतम रिशि वो एक आज समीधा लगा दें एक दो समेधा लगा दें तब तक वो तैयार हो जाएंगे स्रोत्र करम के संप्रदाए गोतम रिशी स्रोत्र करम के संप्रदाए का जिनने किया परवर्तन था अगनी होत्र की परंपरा में किया सुकत संसोदन था सभी प्राणिये के जो प्रिये उन गोतम रिशी को आज नमन रिशी प्रिये थे जो रहे ना निस्क्रिये उन गोतम रिशी को आज नमन ओम गोतमे सरभूता नाम रिशी नाम चैसदा प्रिये स्रोता नाम कर्मा नाम चैर संप्रदाय प्रवर्त के ओम गोतमाई नमन आवाहे हाय आंस्था प्यावी ध्यायय यहामी की सदा अध्यन कोतत पर लिशी भाएरदवाज पहेंrhी ऑंदन अतल ज्ञान के थे प्रतिमूरती बने गायत्री की प्रतिस्थाप ना करके जक्की पूरती बने उन रिजी विश्वामित्र को करते हम सब्नमन यहां करपा करें ब्रह्म रिशी आपका हुँ सुक्कर आगमन यहां ओम विश्वामित नवस्तुप्यम जलता आगनी संप्रभम अध्यक्षी कृते गायत्री तपो रूपें सनिस्तता ओम विश्वामित राइनमे आवाहयामी स्थाप्यामी ध्यायामी ततो नमस्कारम करोमे कश्चपरिसी का वहन। ये कश्चप रिसी सदा आपको जगती ने सम्मान दिया और आपने प्राणी मात्र को विपुल दया का द्यान दिया है प्रार्थना हमारी हम पर भी कुछ क्रपा करें रिसीवर हम सब की पूजा अर्चा स्विकार स्वयम यहां आकर करें अब जम्दगनी रिसी का आवाहन सबके परमहिते सी रिसीवर आप धरब पूथि मूरती रहे कारिय कुछल इतने के करम के हर यूख के अनुरूप रहे जनहित्व से जनकी करुणा से भरा सदा जिन का मन है उन मुनिस्रेष्ट वसिष्ट पूजिवर का सादर आवाहन है ओम नमस्तु अभ्यम वसिष्टाय कर्मकृते महमुने धर्म रूपाय महते लोका नाम हितकारने ओम वसिष्टाय नमे आवाहियामिस्था प्यामि ध्याययामि ततु नमस्कारम करों में अत्री रिसी का वहन ये रिसीवर ब्राहमन से इस्थ विस्व में जन जनके हितकारी है तपय पूत है सत्य रूप है तेज स्विव्रद्धारी है ये महन रिसी अत्री आपको नमस्कार हम सबका है आज आप पर भी रिसीवर पर्व लोग हितेशने तपोरूपाय सत्याय ब्रह्मने मित्तेज से ओम अत्रैनमे आवाहयामी स्थाप्यामी ध्यायामी ततो नमस्कारम करोर्मी मा अरुंधति का आवाहन। अब समिधा दान करिए चार समिधा ले लिजिए ओम अयंत इद्मात्मा जात वेद से इस्थेने द्यवर्दश्वाचे द्यवर्दे चाश्मान प्रजया पशुर्वेर्ममर्चा से अन्ना देन समिध्याई स्वाहन। इदम अगने जात वेद से इदम नमम दूसरी। अम समिधा अगनिम दुवशत धिर्टाई बुद्यताति थिम अस्मिन हव्य जुहोतने स्वाह। इदम अगने इदम नमम तीसरी। अम सु समिधा इसोच से गृतम तिव्रम जुहोतने अगने जात वेद से इदम नमम चोती। अम तम्त्वा समिध भिरंगरो गृतेन वर्धया मसी बहचो चाय विष्ट यही स्वाह। इदम आगने अंगिर से इदम नमम जल प्रसेचनम उंड के बाहर जल छोडेंगे। अम अधिते अन्मन्यश्वय इती पूर्वे। अम अनुमते अन्मन्यश्वय इती पस्चिमें अम सर्षवता अन्मन्यश्वय इती उत्तरे अब दक्षिन से चारो तरप। ओम देव सविते पर्शुवे पर्शुवे यग पतिम भगाई दिव्योग अंदर्वे केत्पु केतम न पुनातु वाचस्पति वाचम न सदतु घी किसाता हुतिया देजिया ओम प्रजापते स्वाह इदम प्रजापते इदम नमम ओम इंद्राई स्वाह इदम इंद्राई इदम नमम ओम अगने स्वाह इदम अगने इदम नमम ओम सोमाई स्वाह इदम सोमाई इदम नमम ओम भुह स्वाह इदम अगने इदम नमम ओम भुह स्वाह इदम वाईवे इद अम स्वाह इदम सूरिया इदम नमम गायत्री मंत्रा आहुति ही। अम भूर भूवश तस्यवी तुर्वारेणियं भर्गो देवस्च दीमही दीयो योन प्रचुदया स्वाह इदम गायत्री इदम नमम गायत्री मंत्रा आहुति ही। अम भूर भूवश तस्यवी तुर्वारेणियं भर्गो देवस्च दीमही दीयो योन प्रचुदया स्वाह इदम गायत्री इदम नमम् अम भूर भूवश तस्यवी तुर्वारेणियं भर्गो देवस्च दीमही दीयो योन प्रचुदया स्वाह इदम गायत्री इदम नमम् अम भूर भूवश तस्यवी तुर्वारेणियं भर्गो देवस्च दीमही दीयो योन प्रचुदया स्वाह इदम गायत्री इदम नमम् ओम भूर भुवसह तशवी तुर्वारेणियम भर्गो देवस्य दीमही धीयो योन प्रचोदयास्वाह इदम गायत्रे इदम नमाम। ओम भूर भुवसह तशवी तुर्वारेणियम भर्गो देवस्य दीमही धीयो योन प्रचोदयास्वाह इदम गायत्रे इदम नमाम। अब लिखो जिस जिसको अपनी आहुती डलवानी है संदीप सर्मा उनकी परिवार में परिशानी है न्यू अशोक नगर से सुसीला जिसका स्वास ठीक नहीं है उनके अच्छे स्वास्त के लिए बहपुरा कोनिया से संजय उनके परिवार के लिए और दीपा उमेश दूबे की बिटिया उनका धेवता तबियत ठीक नहीं है उनके लिए और जो भी हैं वो सब लिख हैं जिनको भी कोई दिक्कत है तो उन सब के लिए मैं आहुती डलवा दूँ विवेक का काम ठीक से चले उसके लिए मत्रादास न्यू अशोक नगर से उनके लिए और बेटा ग्रह कलेश तो अब फूट करके निकलेंगे बहुत बुरी तरह से बहुत बुरा हाल होगा इस समय पर रनवीर सिंग के ग्रह कलेश के लिए और पवंद इक्षित के भी ग्रह कलेश के लिए बेटा वियर वो समय आचुका जिसके लिए कहा करते थे अब वो समय आचुका है बेटा अब ग्रह कले बहुत बुरी तरह बढ़ेंगी संपत्ती के विवाद होंगे बहुत बुरा हाल होगा इस समय प्रेमलता की तबियत ठीक नहीं है उसके लिए मधू बजाज उनकी स्वास्त के लिए और रमेश गंगा विहार से उनके लिए और भी जो मेरे अपने हैं ये देव परिवार है सब के लिए यजा महे सुगंधिम पुस्ति वर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान अम्रत्य और मुक्षियम आम्रता स्वाह इदम महम्रतुंजा इदम नमम ओम पंच्वक्राई विद्महे महदेवाई धीमही तन्य रुद्र पर्चोदया स्वाह इदम रुद्रा इदम नमम ओम पंच्वक्राई विद्महे महदेवाई धीमही तन्य रुद्र परचोदया स्वाह इदम रुद्रा इदम नमम आम पंच्वक्राई वित्महे महादेवाई धीमही तन्य रुद्र परचोदया स्वाह। इदम सूरिया इदम नमम आम प्रखर प्रग्याई वित्महे महाकाला इधीमही तन्य सिरामे परचोदया स्वाह। इदम आदित्य गनिब्य इदम नमम गुद्डी मलिक उसकी तबियत खराब हम भूल गया था। उसके लिए रोगनास के लिए ओम सीर्सम सक्तिम सीर्णमयम सीर्सम मयम करणम सूलम विलोही तमै सर्व सरीर समनम ते रोगम वहीर निर्मंत्रम यामही स्वाह। इदम सूरियाई इदम नमम सैलेश तिवारी ग्रह कलेश हाँ बेटा यही मैं कह रहा हूँ। सभी परेशान होंगे बिल्कुल ठीक कह रही है बेटा हेल्प करेंगे हेल्प करेंगे सब इसके लिए भी करना सुरक्षा कवच्छ बने ओम अगनेई वैस्ववानर वैस्वई रमादेव्यई पाही स्वाहा स्वाहा इदम वैस्वनराई इदम नमम हैं। स्विष्टीकृत हो मैं घीमिस्थान के साथ इसाहूती को दीजिए। मुदस्चते पूर्णष्य पूर्ण मादाय पूर्मेवा वशिष्चते ओम पूर्णा दर्वी परापत सुपूरणा पूर्णापत वस्ने विक्कन वह इस्मुर्जय गवं सतकर्तव स्वाह। ओम सर्वम्वै पूनगवं स्वाह। घी की धार बांद करके एक चम्मच घीत छोड़ देजिए। ओम वसो पवित्रमसी सत धारं वसो पवित्रमसी सहस्रधारं देवस्ता सविता पुनातु वसो पवित्रेण सत धारेण सुपुवा काम दुक्षय स्वाह। आर्ती पश्चंतियम योगिनो यशांतम न विदू सुरा सुरुगुना देवायतस महिनमे करपूर गोरं करुणा अवतारं संसार सारं भुजगेंद्रहारं सदावसंतम हर्देयार विंदे भवं भवाने सहितम नमामे तुमेव मातास चपिता तुमेव तुमेव वद्धुष्य सखा है तुमेव विद्ध्यादधनम तुमेव तुमेव सर्वममदेव देव मंगलं भग्वान विष्णू मंगल गड़ दजय मंगलं पुंडरी काक्ष्याई मंगलाई तनु हरी शांती पाट सबको पुष्वमाट नें सबको आरती नें ुम् ध्यौ शांतिर अंता रिक्षगवं शांतिहि प्रिथविही शांतिरापह शांतिरोशुदहय शांतिहि अर्ग दे देंगे जलका अर्ग किसी पोधे में दे देंगे अम सूरिय देवे सहसरान सोते जो रासे जगत पते अनुकंप्यमाम भक्तिय गणार गम दिवाकरे अम सूरियाई नमे आदित्याई नमे भासकराई नमे है देवदक्षना बुराई का दान और अच्छाई की सुरुवात अम यगेन यग्यमाई जन्त देवा तानी धर्मानी पर्थमान्याशन तेहनाकम महिमांच चत्र यत्र पूर्वे साध्या संति देवा मंत्र पुस्पांजलिम समर्पयामे देवदक्षिनाम समर्पयामे थोड़े से चावल ले करके कुंड में छोड़ देंगे विदा कर देंगे कारिय संपन हो गया अम यान्तु देवगणा सर्वे पूजा मादाई माम कीम इस्त काम समिध्यर्थम पुन्रा गमनाईच चै पुन्रा गमनाईच चै कल फिर मिलेंगे विशे अभी यही चलेगा जब तक पूरी तरह से इस पस्ट बुद्धी से नहीं आचरण से तब तक यही चलेगा